प्रभु यीशु मसीह के उद्धार के पवित्र नाम से मैं आप सभी लोगों को अभिनंदन करता हूँ। प्रिय परमेश्वर के लोगों, आज हम सभी लोग इस परमेश्वर के वचन के भाग में हम सभी लोग आए हैं, तो मैं बहुत ही खुश महसूस करता हूँ कि आप सभी लोग यीशु मसीह की दया से बहुत ही अच्छे हैं और भले चंगे हैं। प्रियो, मैं फिर से आप लोगों से हमेशा एक बात को कहना चाहता हूँ कि मनुष्यों के जीवन में जीने के लिए कई रास्ते हैं, लेकिन परमेश्वर के जो रास्ता है वो सही रास्ता है। परमेश्वर ने जब मनुष्यों को अगर एक रास्ता को बताना चाहते हैं, उस रास्ता में आप और अगर हम जीने के लिए तैयार हैं तो सच में हमारे परिवार के जीवन, हमारे व्यक्तिगत का जीवन या हमारे आध्यात्मिक जीवित बहुत ही अच्छा रहता है। ऐसे एक बात को आज मैं आपके सामने बताना चाहता हूँ। वो बात यह है कि देखिएगा, हर एक एक व्यक्ति के जीवन में या हर एक एक व्यक्ति के परिवार में होने वाले हर एक एक दुर्घटना के पीछे कई लोगों का एक केयरलेस रहता है, यानी कि निश्चिंत से रहते हैं या अपने आप को भूल जाते हैं। केयरलेस रहना, बहुत सारे लोग अपने जीवन में केयरलेस होने से परिवार में समस्या लेके आ जाते हैं और उसके साथ साथ एक व्यक्ति के केयरलेस के द्वारा घर परिवार के कई सारे लोगों के जीवन में केयर एक दुर्घटना या कई सारे लोगों के जीवन में विपत्तियां लेके आने का एक विषय आज समाज में देख सकते हैं। क्योंकि अगर एक माँ ने परिवार में अगर एक Careless life जीवन बिताती है, यानी कि निश्चिंत से रहना, ख्याल नहीं रखने नहीं रखने का एक स्वभाव, ध्यान नहीं रखने का एक स्वभाव, केयरलेस। अगर एक स्त्री एक परिवार में अगर Careless life जीवन बिताएगी, वो स्त्री के द्वारा घर के अंदर रहने वाले सभी सदस्यों के जीवन में उसका दुष्परिणाम हो जाता है। एक पत्नी अगर केयरलेस में रहती है तो पत्नी के साथ साथ उनके बच्चे और पति को भी बहुत सारे दुष्परिणाम हो जाता है। अगर एक बाप, घर के बाप अगर घर का जिम्मेदारी ना लिए हुए, घर के ऊपर ध्यान नहीं लगाए हुए, अगर बच्चे के ऊपर या पत्नी के ऊपर, घर के सदस्यों के ऊपर अगर केयरलेस करेंगे तो भविष्य में उस व्यक्ति के केयरलेस के कारण उस व्यक्ति को भी एक आफत और साथ साथ उसके साथ रहने वाले घर के सभी सदस्य लोगों को क्या करना पड़ता है, कई सारे मुसीबतों को सामना करना पड़ता है ना, कारण केयरलेस है। देखिए, एक उदाहरण मैं आपको बताना चाहता हूं। कई सारे स्त्री लोग ऐसे जीवन बिताते रहते हैं कि रसोई घर पे चूल्हे में बहुत सारे यानी कि या मान के चलिए एक सांभर बना रहे हैं या दूध उबाल रहे हैं, रखते हैं, और बहुत सारे औरत लोगों को देखते हैं और सुने भी हैं कि दूध में दूध को चूल्हे के ऊपर रखते हैं, वो जलते रहता है और औरत लोग सीरियल को देखने में बिजी रह जाते हैं, यानी कि रसोई घर पे वो लोग ध्यान नहीं लगाते हैं। कितने औरत लोग खाना बनाते समय में केयरलेस, खाना बनाते समय केयरलेस है, खाना में नमक नहीं रहेगा या तीता नहीं रहेगा, कुछ भी ऐसे कई सारे घटना। अगर पत्नी घर पे अगर खाना बनाने के समय में अगर केयरलेस करेगी तो आखिरी में पति अगर उसको मार देता है, है ना, या पति डांट देता है, लोग क्या करेंगे, डांट देंगे घर के लोग कि किस प्रकार का आप खाना बना रही हो, क्या आपका ध्यान नहीं रहेगा क्या इस, जब खाना बनाते समय में। ऐसे अगर एक व्यक्ति अगर केयरलेस करेगा तो कई सारे समस्याएं उसके जीवन में आ जाते हैं। देखिएगा, जब आप रास्ते में गाड़ी चलाते हैं, आप लोग भी बस में बैठ जाते हैं या ट्रेन में बैठ जाते हैं या फ्लाइट में बैठ जाते हैं, है ना, या कोई भी एक ऑटो में बैठ जाते हैं, ड्राइवर अगर थोड़ा सा केयरलेस करेगा तो ड्राइवर के साथ साथ पैसेंजर्स को भी क्या होगा, बहुत सारे दिक्कत है, बहुत सारे दुर्घटना हो जाता है। इसलिए चाहे वो गाड़ी चलाते समय में, चाहे वो अपना परिवार को चलाते समय में, चाहे अपना घर का जिम्मेदारी उठाने के समय में, चाहे वो आप आध्यात्मिक जीवित में, चाहे वो आपका काम के जीवित में, कोई भी प्लेटफॉर्म में अगर आप पढ़ाई करने वाले एक व्यक्ति हो, आपके एजुकेशन सेक्टर में हर जगह में आपको अपने आप को केयर करना जरूरी है। तुम्हारे काम के ऊपर थोड़ा सा केयर होना चाहिए, थोड़ा सा ध्यान होना चाहिए। जब अगर आप केयरलेस करेंगे, तुम्हारे जीवन के साथ साथ कई सारे लोग जीवन को भी आप विपत्ति के मार्ग में लेके जाते हैं। चर्च में, कलीसिया में पास्टर लोगों के केयरलेस के कारण विश्वासियों ने भटक जाते हैं। ये उनको क्या आत्मिक जीवित में चलाएंगे, जितने भी बताओ उतना ही है करके कितने पास्टर लोग उन आत्मिक मार्गों में रहने वाले विश्वासियों को कई सारे सच्चाइयों को या बाइबल के कई सारे बातों को नहीं सिखा पा रहे, कारण पास्टर लोगों का एक केयरलेस है। ऐसे कलीसिया से लेकर, घर से लेकर, आपके जॉब के काम से लेकर, स्कूल से लेकर रास्ता तक अगर एक व्यक्ति अगर Careless life जीवन बिताएगा तो साथ में केयरलेस करने वाले व्यक्ति को भी समस्या है और उसके पीछे आने वाले कई सारे लोगों को भी क्या है, समस्या घटता है। इसलिए मनुष्य के जीवन में केयरलेस रहना बहुत ही दिक्कत है। निश्चिंत से रहना, केयरलेस मतलब निश्चिंत, कभी भी उसके बारे में ध्यान नहीं, कभी भी उसके बारे में चिंता नहीं। कितने जवान लोग देखिएगा, कितने बच्चे लोग देखिएगा, एग्जाम के टाइम के लिए एक साल से पहले ही वो अपने आप को केयर करना है कि एक साल के बाद मुझे आ, एग्जाम फेस करना पड़ेगा, तो पहले ही मुझे पढ़ के तैयार होना चाहिए ना। तो एग्जाम के समय में, एग्जाम एक और महीने, एक और महीना होने के बाद एग्जाम आने वाला है, उस समय बच्चे लोग पढ़ने के लिए तैयार हो जाते हैं, लेकिन बाकी जो समय बहुत वेस्ट कर चुके हैं, कभी भी पढ़ाई के ऊपर ध्यान नहीं लगाए। घर पे जब मुसीबतें आ जाता है तब कई सारे लोग, अरे कुछ तो काम करना है मुझे, हाँ अभी तब वो लोग उनके दिमाग में आ जाता है कि चलो मुझे का-, घर का जिम्मेदारी उठाना चाहिए।
प्रियो, समस्या आने के बाद हम होशियारी नहीं होना चाहिए। समस्याएं, दिक्कतें, मुसीबतें, दुर्घटनाएं घटने से पहले ही आप और हम सबको क्या करना पड़ेगा, हमारा केयर करना जरूरी है। इसलिए बाइबल में एक वचन लिखा गया है प्रियो, परमेश्वर के एक भक्त सुलेमान ने बाइबल में एक ऐसे वचन को लिखा गया है, लिखे पवित्र आत्मा के द्वारा। आप इस वक्त में उसको खोल के पढ़िएगा, मेरे साथ पढ़िएगा। नीति वचन का पहला अध्याय बत्तीस वचन में क्या लिखा है पता है? बाइबल ऐसे बताता है कि क्योंकि भोले लोगों के भटक जाना उनके घात किए जाने का कारण होगा। उसके नीचे सेकंड पैराग्राफ में क्या है देखिएगा, और निश्चिंत रहने के कारण, निश्चिंत से रहने के कारण, केयरलेस, निश्चिंत से रहने के कारण मूढ़ लोग नष्ट हो जाएंगे। यानी कि मूढ़ता से, मूर्खता से, निर्बुद्धि से मनुष्य क्या करते हैं, निश्चिंत से रहना, कभी भी थोड़ा सा नहीं सोचते, उसके जीवन के बारे में नहीं सोचता है, उसके भविष्य के बारे में नहीं सोचता है, उसके आत्मा के बारे में नहीं सोचता है, उद-, उसके आध्यात्मिक के मार्गों में ध्यान नहीं है। बच्चे क्या कर रहे हैं पता, पिताजी को ध्यान नहीं है, पत्नी क्या कर रही है पति को ध्यान नहीं, पति क्या कर रहे हैं पत्नी को ध्यान नहीं, घर के सदस्य लोग कहां जा रहे हैं, कहां आ रहे हैं, आ? अपनी जवान बेटी कहां जा रही है, जवान बेटा कहां जा रहा है, थोड़ा सा भी ध्यान नहीं है, Careless life. तो आखिरी में उन्हीं के द्वारा तुम्हें दुर्घटना, तुम्हें समस्याएं, तुम्हें परिश्रम या तुम्हें परेशानी आने वाला। इसलिए परेशानी, विपत्तियां नष्ट होने से पहले आपको थोड़ा सा क्या करना पड़ेगा, तुम्हारे जीवन के बारे में सोच समझकर जीना पड़ेगा प्रियो। हर एक एक स्त्री, हर एक एक पुरुष जो अभी इस वक्त में मेरा आवाज को सुनने वाले, तुम्हारे परिवार में केयरलेस रहकर अगर आप जीवन बिताओगे, तुम्हें एक दिन जरूर नष्ट आने वाला है। बाइबल बताया है, आ, मनुष्यों के निश्चिंत से रहना उसके लिए क्या है, मूर्खों के लिए वो नष्ट होता है। मूर्ख नष्ट हो जाएंगे निश्चिंत से रहेंगे तो। मनुष्य के देखिए संसार में जब भी देखेगा, अगर परिवार मिलजुल के जब कु-, कुटुंबिक प्रार्थना करता है, घर के कितने सदस्य लोग ऐसे रहते हैं कि अयो क्या प्रार्थना है, चलो प्रार्थना, प्रार्थना बोलते केयरलेस से, कुटुंबिक प्रार्थना केयरलेस से, व्यक्तिगत प्रार्थना केयरलेस से, वचन पढ़ने का क्या केयरलेस से। जब सुबह उठ जाते हैं, फोन लेते हैं, आ, और अलग-अलग प्रकार का वीडियो देखते हैं, लेकिन कभी प्रार्थना का ध्यान नहीं आता है, कभी बाइबल का ध्यान नहीं आता है, कभी परमेश्वर का ध्यान नहीं आता है। क्योंकि मनुष्य आज कई सारे चीजों के, चीजों को, कई सारे कामों को केयरलेस करते हैं। साथ-साथ आज तुम्हें यानी कि हमें बनाए हुए परमेश्वर को भी मनुष्य ने क्या कर रहा है, केयरलेस कर रहे हैं। परमेश्वर है, अरे क्या परमेश्वर है, क्या प्रार्थना है, क्या वचन है, क्या बाइबल है, क्या संगति है, क्या कलीसिया है।
संडे आराधना टाइम हो जाता है, कितने लोग केयरलेस करते हैं, अरे क्या जाना है संडे सर्विस में। कितने लोग देखिए, जितने भी मनुष्य इस संसार में जीवन बिता रहे, किसी न किसी प्लेटफॉर्म में अपने लाइफ को बहुत ही निश्चिंत से जिंदगी बिता रहे हैं। सच में प्रियो, यीशु मसीह ने मत्ती रचित सुसमाचार में एक बात कहे हैं। क्या कहे हैं? हाँ, आप लोग चिंता नहीं करना है। सच में चिंता नहीं करना चाहिए। किस विषय में चिंता नहीं करना है? हम और आप सब लोग मिलकर क्या पहनना है, क्या खाना है, क्या उड़ना है, इस संसार के उस विषयों पर चिंता नहीं करना चाहिए। लेकिन तुम्हारे आत्मा के बारे में कभी चिंता की है आप लोग? तुम्हारे आत्मा मरने के बाद कहां पर जाना, आप कभी सोचे बैठ के? तुम्हारे बच्चों के आत्मिक जीवित किस प्रकार से है, आप बैठ के सोचे हैं? तुम्हारे घर परिवार के लोगों के आत्मिक जीवित किस प्रकार के सोचे हैं? या तुम्हारे व्यक्तिगत जीवन परमेश्वर के सामने किस प्रकार के हैं, आप सोचे हैं क्या? नहीं सोचे हैं। मेरे पास अगर पैसे नहीं रहेगा तो हम चिंता करते हैं। जब मेरे शरीर में अगर कोई छोटा सा बीमारी आ जाती है, इतना केयर करते हैं उसके लिए, दवा लगाते हैं, डॉक्टर के पास जाते हैं, उसको आ, मेडिसिन लेते हैं। आ, शरीर के अंदर अगर कोई समस्या रहेगा तो उसको उसके, आ, क्या करते हैं, और कितने कितने चीजें हम लोग इलाज करवाते हैं उसके लिए, कितना खर्चा होगा पैसा, कितना भी अगर पैसा उसमें लगे, लेकिन उसको इलाज करके हम लोग खत्म कर देते हैं। यानी कि शरीर के बारे में इतना सोचने वाले हम लोग क्यों हमारे आत्मा के बारे में नहीं सोच रहे हमारे जीवन में? क्यों हमारे पारिवारिक जीवन के बारे में नहीं सोच रहे हमारे जीवन में? क्यों हमारे साथ में रहने वाले सभी लोगों को परमेश्वर की ओर लेके जाना है करके क्यों नहीं सोच रहे हम लोग? कारण हमारे जीवन में केयरलेस है। इसलिए परमेश्वर ने भक्त यशायाह के द्वारा कुछ बात ऐसे कहता है। यशायाह भविष्यद्वक्ता की किताब उसका बत्तीसवां अध्याय वचन नौ में क्या लिखा है पता है प्रियो? यहां पर परमेश्वर क्या बता रहा है देखिए, एक बार देखिएगा। हे सुखी स्त्रियों उठकर मेरी सुनो, हे सुखी स्त्रियों उठकर मेरा सुनो, हे निश्चिंत पुत्रियों, निश्चिंत पुत्रियों, स्त्री पुत्री या दुल्हन किसको कहा जाता है? कलीसिया को है ना। मैं और आप कलीसिया हैं। सारे जगत के अंदर यीशु मसीह के देह में जितने भी लोग जुड़े हुए हैं, हम सब लोग एक कलीसिया, स्त्री हम लोग हैं, हम सभी लोग दुल्हन हैं। अब परमेश्वर कह रहा है कि हे स्त्री, उस समय यरूशलेम को, इज़राइल के लोगों को, इज़राइल के घराने के लोगों को परमेश्वर ने स्त्री करके कहा गया था। यहूदी लोगों को दीदी और इज़राइल लोगों को बहन करके कहा गया था। यानी कि जो परमेश्वर के पीछे परमेश्वर के एक भक्त होकर जिंदगी बिताने वाले उस पीढ़ी को परमेश्वर ने स्त्री करके कहा, यरूशलेम के लोगों को, हे स्त्री, हे सुखी स्त्री, यानी कि हम सब लोग सुख विलास में जिंदगी बिता रहे हैं। कभी किसी को परिवार के बारे में ध्यान नहीं है, किसी को अपने बच्चे के ऊपर ध्यान नहीं, किसी को परमेश्वर के ऊपर ध्यान नहीं है, किसी को प्रार्थना के ऊपर ध्यान नहीं है, किसी को बाइबल के ऊपर ध्यान नहीं, किसी को कलीसिया के ऊपर ध्यान नहीं है, किसी को आत्मा के ऊपर ध्यान नहीं है, किसी को सुसमाचार के ऊपर ध्यान नहीं है। हम लोग हमारे ही स्वार्थ खुशियों के लिए हम जीवन बिता रहे हैं।
स्वार्थ के खुशी के पाने को हमारे जीवन के कदमों को दौड़ा रहे हम लोग। परमेश्वर बता रहे हे सुखी स्त्रियों, मैंने सुनो थोड़ा सा, अपने सुख विलास में मत रहना, अपने सुख भोग में मत रहना, मेरा सुनो, मैं कुछ आपको बताना चाहता हूं। लेकिन मनुष्यों ने कितने परमेश्वर के आवाज को सुनने के लिए तैयार हैं, कितने मनुष्य ने परमेश्वर के आवाज को सुनकर जीने के लिए तैयार है, बताइएगा। कोई भी परमेश्वर के आवाज को सुनने के लिए तैयार नहीं है। हम लोग मूवी गाना सुनेंगे, डायलॉग सुनेंगे, हाँ, चुगली करने वाले बातों को सुनेंगे, दोस्तों के कई सारे आ, बातों को, जितने भी जो बैड थिंग्स से सुनते रहेंगे, लेकिन परमेश्वर के आवाज को सुनने के लिए हमारा कान तैयार नहीं है, परमेश्वर के आवाज को बोलने के लिए तैयार नहीं हम लोग। इसलिए परमेश्वर बता रहे कि हे सुखी स्त्रियों, मेरे और कान लगाओ, मैं कुछ आपको बताना चाहता हूं, सुनो थोड़ा सा परमेश्वर के बात को। आज तुम अपने आप को परमेश्वर को केयरलेस कर रहे हो, प्रभु यीशु मसीह को केयरलेस कर रहे हो, घुटने ठीक के प्रार्थना करने के केयरलेस कर रहे हो, सुसमाचार का केयरलेस कर रहे हैं। एक बार आप परमेश्वर का आवाज को सुनो, परमेश्वर के शब्दों को सुनो। आप मनुष्य के जीवन में परमेश्वर के आवाज को सुनकर जिंदगी बिताना चाहिए। आदम ने परमेश्वर के आवाज को ना सुनने के कारण, हव्वा परमेश्वर के आवाज को ना सुनने के कारण अदन के आशीषों के बरसात, आशीषों के एक जगह रहने वाले उस अदन के वाटिका से बाहर जाना पड़ा। उनके जीवन में एक नष्टता को, एक नष्ट को वो लोग हासिल कर लिए। अनन्या सफीरा ने परमेश्वर के उस कलीसिया में परमेश्वर के बातों को सुनना छोड़कर अपने एक स्व इच्छाओं के साथ जीवन बिताने के लिए कोशिश की। क्या हो गया? सुनने के लिए तैयार नहीं उनका कान, परमेश्वर के पवित्र बातों में उनके कान नहीं है, जीवन को नष्ट कर चुके, दोनों पति पत्नी दोनों मर गए उस समय में। वही परमेश्वर आज आप और हमको एक चेतावनी दे रहे हैं, मेरे और कान लगे सुनो, सुखी स्त्रियों सुनो, सुखी स्त्रियों सुनो। आप मेरे परमेश्वर के और कान लगर सुनना जरूरी है। निश्चिंत का जीवन, केयरलेस, इतने केयरलेस है परमेश्वर के सामने हमारा जीवन सच में प्रिय। आप ये कितने लोग इस संसार में देखिए, तुम्हारा पति होगा, तुम्हारा पत्नी या तुम्हारे बच्चे, तुम्हारा पिता, तुम्हारा माँ, कोई ना कोई रहेंगे। परमेश्वर को बहुत केयरलेस, परमेश्वर बोलते ही बहुत सारे लोग केयरलेस है आज। लेकिन परमेश्वर ने दिए हुए कई सारे आशीषों को पाकर घमंड से जिंदगी बिताते हैं। परमेश्वर ने दिया हुआ एक हवा, पानी, परमेश्वर ने दिया हुआ जमीन, परमेश्वर दिया हुआ आसमान, परमेश्वर ने दिया हुआ तारा, परमेश्वर दिया हुआ सूरज, चांद, सबको चाहिए, लेकिन उसको दिया हुआ परमेश्वर किसी को नहीं चाहिए, है ना। परमेश्वर बोलते कितने लोग केयरलेस करेंगे, नहीं करेंगे बताइएगा। लेकिन आज इस वक्त में आप सभी लोगों को मैं एक बात बताना चाहता हूं। परमेश्वर बता रहा है कि सुखी स्त्रियों मेरे और कान लाकर सुनो, सुखी स्त्री लोग कैसे रहेंगे पता है? सुख विलास में रहने वाले लोग कैसे रहेंगे पता है? मत्ती रचित सुसमाचार 25वां अध्याय में परमेश्वर ने क्या कहा देखिएगा। यहां पर एक घटना लिखा गया है। सुखी स्त्री लोग जब इस संसार के स्व इच्छा में, संसार के घमंड में, संसार के झंझट में, संसार के मार्गों में जिंदगी बिताकर बिना तैयारी से केयरलेस का लाइफ जीवन बिताने वाले लोगों का एक जीवन किस प्रकार से रहता है देखिएगा। मत्ती रचित सुसमाचार 25वां अध्याय में परमेश्वर ने एक घटना यहां पर लिखा है। मैं आपको सामने उसको पढ़ना चाहता हूं, ध्यान से सुनिएगा। 25वां अध्याय उसका पहला वचन से। हाँ, तब स्वर्ग का राज्य उन 10 कुंवारियों के समान होगा जो अपनी मसाले लेकर दुल्हे से भेंट करने को निकली। 10 कुंवारी लोग अपने अपने दुल्हे से मुलाकात करने के लिए 10 कुंवारी लोग निकल पड़े। 10 कुंवारी लोग। बाइबल बताता है कि उनमें से 5 मूर्ख और 5 समझदार थी। समझदारी का जिंदगी। 5 लोग मूर्ख लिए, मूर्ख लोग, मूर्ख स्त्रियां, मूर्ख दुल्हन। समझदार हमेशा सोचता है कि उसका माइंड हमेशा फॉरवर्ड रहता है, यानी कि आगे क्या हो सकता है, थोड़ा सा भविष्य के बारे में थोड़ा सोचता है। उसने भविष्य के बारे में हर एक एक व्यक्ति को सोचना चाहिए। तुम्हारे भविष्य के बारे में आप सोचना चाहिए। बिना भविष्य के, भविष्य के ना सोचे हुए जीवन बिताने वाला एक मूर्ख के समान होता है वो। इसलिए यीशु में परमेश्वर ने सुलेमान, सुलेमान के द्वारा क्या कहा, चींटी के पास बा-, जाकर देखो। हाँ, चींटी ना बोता है ना काटता है, लेकिन फिर भी उसके घर पे अनाज का कोई कमी नहीं है। बारिश के समय से पहले कितने अनाज को इकट्ठा कर ले, करके रखता है, रखता है चींटियां। कितने बुद्धिमान है, उसके बुद्धि से उसको देखकर मुझे बुद्धि को प्राप्त करने के लिए परमेश्वर ने कहा रहा है। यानी कि भविष्य के बारे में आपको और हमको थोड़ा सा ध्यान रहना चाहिए, थोड़ा सोच रहना चाहिए। मूर्खों की तरह जीवन नहीं होना चाहिए हमारा जीवन में। 5 बुद्धिमान लोग और 5 मूर्ख लोग हैं। बाइबल को आप जाके पढ़िएगा इस घटना को। 5 लोग जो बुद्धिमान है, जो समझदार है, वो लोग ये समझकर अपने मसाले को लिए, मसाले को भी लिए, साथ में थोड़ा सा कुप्पी में तेल भी लिए कि अगर हम वहां पर दुल्हा को मुलाकात करने के लिए जा, जा रहे हैं मैदान में, मान के चलो अगर 1 घंटा, 2 घंटा, 3 घंटा अगर दुल्हा आने का अगर देर हो जाएगा तो मेरा मसाले बुत जाएगा ना। तो इसलिए मेरा दिया जलते रहना, जब तक मेरा दुल्हा आएगा तब तक मेरे मसाले क्या करते रहे, जलते रहे। ये सोचकर, एडवांस सोचकर थोड़ा सा कुप्पी में तेल लेकर चला गया एडवांस में। लेकिन मूर्ख लोग क्या कर दे पता है, वो चलेगा, हमारा मसाला तो तैयार है, हमारे मसाले तैयार है, हमारे दिया तो तैयार है, इसी दिया में चले जाएंगे, दूल्हा आ जाएगा तो हम चले जाएंगे जल्दी से। ये सोचकर, यानी कि थोड़ा सा मूर्खता के विषय में सोच लिए, सोचकर केवल दिया लेकर चला गए मैदान में। क्या हो गया पता है? 5 वचन देखिए।
चौथा वचन में, परंतु समझदारों ने अपने मसाले के साथ अपने कुप्पियों में तेल भी भर लिया। हाँ? जब दुल्हा आने के, दुल्हा आने में देर हुई तो वे सब ऊँगने लगी और सो गए। देखो मैं इस, फिर से बता रहा हूं, ये पांच इतने बुद्धिमान थे, अगर थोड़ा सा लेट होगा तो उसके बाद थोड़ा सा यूज हो जाता है तेल करके, लोग एडवांस सोचकर थोड़ा सा एक्स्ट्रा तेल ले ली। लेकिन मूर्ख, मूर्ख लोग क्या कर दिए, केवल दिया लेकर चला गए। क्या हो गया, उधर गए, जाने के बाद वहां पर यह पता चला दुल्हा आने का लेट है, दुल्हा आने का लेट है, रात हो गया है, अभी सबको नींद आ गया। उस समय तो सोचना था, सोचना चाहिए था मूर्ख लोग, उस समय तो केयर करना था कि अयो मेरा दिया बुझ जाता है, मेरे दिया में तेल खत्म हो जाता है, अगर दुल्हा आने के लेट हो जाएगा तो। थोड़ा से भी नहीं सोचे। जो तेल लेकर आए थे एडवांस में सोचकर वो लोग सो जाएंगे तो तो कोई बात नहीं, लेकिन उनके साथ साथ जो तेल लेकर नहीं आए थे, जो तैयारी में नहीं आए थे, वो लोग भी क्या करें, उनके साथ सो रहे हैं। देखो इस संसार में किस प्रकार का जीवन बिता रहे हैं हम लोग। हमारा दिया अभी तक नहीं जल रहा है सही, सही से, हमारा जीवन सही से नहीं चल रहा है, हमारा आध्यात्मिक जीवित सही नहीं है, लेकिन हम सब लोग फिर भी संसार के मोह में, संसार के एक नशे में हम ऊंग कर क्या करें, सो रहे हैं। संसार के नशे में हम लोग क्या करें, खो चुके हैं। प्रियो, अगर बुद्धिमान लोग, जो परमेश्वर को चाहने वाले लोग, परमेश्वर को ढूंढने वाले लोग, परमेश्वर के रास्ते में रहने वाले लोगों के जैसे अगर आपको रहना है, उनके जैसे आपको जीना भी जरूरी है। सो गए, उनके साथ सो गए। सोने के बाद क्या हुआ, पांचवा वचन, छठा वचन जाके, आधी रात के, आधी रात को धूम मची, देखो दुल्हा आ रहा है, दुल्हा आ रहा है, आप सब लोग तैयार हो जो तुम्हारा दुल्हा को मुलाकात करने के लिए। दस लोग उठ जाते हैं। दस लोग उठने के बाद आप सबको पता है घटना। दस लोग उठने के बाद क्या हो गया, जिसके पास कुप्पी में तेल एक्स्ट्रा लेके आए थे वो सब लोग कुप्पी में तेल लगाकर अपने जी-, दिया को क्या करने लगे, जलाने लगे। लेकिन जिसके पास तेल नहीं है वो क्या करे पता है, अपने बगल में रहने वाले बुद्धिमानों के पास जाकर तेल मांगना शुरू कर दी, बिना तैयारी से, बिना तैयारी, कभी भी तैयार नहीं, कभी भी सुनने के लिए तैयार नहीं, कभी भी केयर, परमेश्वर केयर करने वाले नहीं, परमेश्वर के वचनों को केयर करने वाले नहीं, अपने जीवन को केयर करने वाले नहीं, अपने मार्गों को केयर करने वाले नहीं, अपने कामों को केयर करने वाले नहीं। हर जगह में देखिएगा आलसीपन, हर जगह में देखिएगा केयरलेस, केयरलेस, निश्चिंत से रहना। भविष्य में क्या होता है, निश्चिंत से रहना। तुम्हारे और हमारा जीवन भी अगर ऐसे ही चलता रहेगा तो हमें भी ऐसे ही विपत्ति आ जाता है। पांच कुमारी लोगों को तेल नहीं मिला, उस समय ढूंढने लगे, ढूंढने लगे, तेल नहीं मिला, जाकर खरीदने के लिए चला गए, दूल्हा आ गया। जो लोग तैयार थे उन लोगों को दूल्हा लेके चला गया। आज भी परमेश्वर ऐसे लोगों को ढूंढने वाले हैं जो मेरे लिए, मुझको केयर करके मेरे बारे में चिंता करने वाले, मेरे बारे में ख्याल करने वाले।
मुझे ढूँढने वाले लोगों का जरूरत है परमेश्वर को। परमेश्वर को ढूंढना है हम लोग, परमेश्वर को तैयारी, परमेश्वर के सामने हमेशा तैयारी में रहना चाहिए। हमें अपने आप को केयरलेस नहीं करना चाहिए। हर जगह में हम लोग केयरलेस का लाइफ जीवन बिता रहे हैं। प्रियो, वो आपके लिए बहुत ही बहुत ही विपत्ति है, आपके लिए बहुत ही खतरा है वो, उसके द्वारा आपको बहुत बड़ा दुर्घटना होने वाला है। मैं फिर से बताऊँगा, अगर आप रास्ता में गाड़ी चलाते समय में थोड़ा सा अगर आप केयरलेस करोगे, तुम्हारे गाड़ी के साथ तुम्हारा भी जीवन को खतरा है, तुम्हारे पीछे रहने वाले लोगों को भी खतरा है। अगर आप एक परिवार का पिता हो, आज परमेश्वर के ऊपर आपका ध्यान रहे, नजर रहे। अगर आप एक परिवार के मां हो, परमेश्वर के ऊपर तुम्हारा ध्यान रहे। परिवार, परिवार में अगर जवान के जीवन आप बिता रहे हो, परमेश्वर के मार्गों में तुम्हारा नजर रहे। परमेश्वर को केयरलेस ना करना, नहीं तो तुम्हारे जीवन में ऐसी विपत्ति आ जाता है, तुम्हारे मार्गों में, तुम्हारे भविष्य में एक ऐसी स्थिति आ जाता है, तब परमेश्वर को आप ढूँढने के बावजूद भी परमेश्वर आपको नहीं मिल पाएगा। बाइबल बताता है कि परमेश्वर जिस समय में मिलता है उसी समय में परमेश्वर को अपने जीवन में हासिल करो। अभी इसी वक्त में परमेश्वर को ढूँढने का उम्र है, इसी समय में परमेश्वर के पास आने का समय में है। सब एक मौका है आपको। केयरलेस ना करना तुम्हारे जीवन में। केयरलेस करोगे तुम्हारा जीवन जरूर नाश हो जाएगा। तुम्हारे जीवन में ऐसी विपत्ति परमेश्वर लाएगा तो उस समय में उस दस कुंवारियों में जो पाँच कुंवारी थे, टाइम लेकर वो लोग तेल लाने के लिए चला गए, लेकिन उससे पहले दूल्हा आकर क्या करे, जो तैयारी थे उन दुल्हनों को लेकर चला गया। तुम्हारे जीवन में ऐसे नहीं होना चाहिए। इसलिए एडवांस हमेशा अपने आप को केयर करते रहो, केयर करते चिंता करो तुम्हारे विषय में, तुम्हारे आध्यात्मिक विषय में चिंता करो। हम पढ़ाई के बारे में चिंता करते हैं, कपड़ा के बारे में चिंता करते हैं, खाना के बारे में चिंता करते हैं, हमारे बच्चों के भविष्य के बारे में चिंता करते हैं, लेकिन परमेश्वर के बारे में चिंता करने वाले संसार में कोई नहीं है। इसलिए परमेश्वर कहा, निश्चिंत से रहना मूर्खों का क्या होता है, नष्ट हो जाता है। मनुष्यों का नष्ट, मूर्खता, मूर्खता से जीवन बिताने वाले लोगों का नष्टता, नष्ट उसी समय में होगा, उसी घड़ी में होगा जब अपने आप को उसके जीवन में केयरलेस करता है। केयरलेस ना करें, परमेश्वर का आवाज को सुने, परमेश्वर को थरथराएँ। बाइबल बताता है कि हेलो, सुख विलास में रहने वाले कुमारियों, स्त्रियों, थरथराओ परमेश्वर के सामने। आपको परमेश्वर बोलेंगे तो कोई डर नहीं, परमेश्वर का नाम सुनेंगे तो कोई प्रेम नहीं, परमेश्वर का नाम सुनेंगे तो कोई सीरियसनेस नहीं। कलीसिया में जाएँगे तो केयरलेस से, घर पे रहेगा तो केयरलेस से। कितने दिन आप ऐसे रहोगे? तुम्हारे लिए वो बहुत बड़ा खतरा है, तुम्हारे पीछे वो बहुत बड़ा खतरा लेकर आ रहा है। इसलिए अपने आप को क्या करना, तैयारी हो जाओ, अपने आप को सिद्ध बना लो। प्रभु परमेश्वर के मार्गों में, परमेश्वर के सामने अपने आप को केयर करते हुए तुम्हारे जीवन को बिताओ। प्रभु इस वचन के द्वारा आपको आशीष करे। फिर से मिलेंगे, तब तक आप सभी लोग अपने आत्मिक जीवित को बचा के रखिए। आँखें बंद करें, हम प्रार्थना करें।
परमेश्वर पिता, मैं धन्यवाद करता हूँ प्रभु, इस वक्त में हम जितने भी लोग यहाँ पर बैठकर तेरे वचन को सुने हैं प्रभु, हमारे जीवन में Careless life में कितने भी एक बहुत बड़ा दुर्घटना घटता है प्रभु। एक ड्राइवर चालक प्रभु अगर Careless life बिताकर चलाएगा तो उसके साथ आने वाले पैसेंजर्स को भी बहुत खतरा है। एक टीचर केयरलेस करेगी, उसके साथ स्कूल का बच्चों को एक बहुत बड़ा खतरा है प्रभु जी। ऐसे घर का एक पिता अगर केयरलेस है, बच-, पिता के साथ साथ बच्चों को भी एक बहुत बड़ा खतरा मंडलाता रहता है। इसलिए पिता परमेश्वर, आज हमारे जीवन में हम हर एक एक व्यक्ति हमारे पारिवारिक विषय में हो, हमारे काम के विषय में हो, हमारे परमेश्वर आध्यात्मिक जीवित में हो, हमारे सेवा के जीवित में हो, हमारे प्रार्थना के जीवित में हो, हमारे वचन पढ़ने का, वचन सुनने का, उसके, उसके अनुसार जीने के मार्ग में हो, हम कभी भी केयरलेस नहीं करना है प्रभु जी। हम निश्चिंत से रहना नहीं चाहिए प्रभु जी। हम आपके विषय में चिंता करते हुए, अयो मैं परमेश्वर के रास्ते में नहीं रहूंगा, अयो मैं परमेश्वर के मार्ग में नहीं रहूंगा तो मेरे जीवन का हालत क्या है, मेरे आत्मा का उस भयानक स्थिति किस प्रकार से रहता है, उसलिए डर कर प्रभु जीवन बिताते हुए तेरे सामने एक पवित्र जीवन बिताने के लिए मैं मदद करना प्रभु। सारी प्रार्थना यीशु मसीह के पवित्र नाम से विनती करता हूं पिता परमेश्वर, आमीन, आमीन। प्रभु आप सभी को आशीष करें।